दोस्तों, आज के वीडियो में हम समझेंगे कि आप voter ID card यानि मतदाता पहचान पत्र के लिए कैसे पंजी करन कर सकते हैं? क्योंकि बिना मतदाता के vote दिये भला कोई चुनाव हो सकता है? तो चलिए समझते हैं voter ID card यानि मतदाता पहचान पत्र सरकार द्वारा जारी किया गया एक पहचान प्रमांट पत्र है इसे बनवाने के लिए आपको फॉर्म 6 भरकर खुद से या उनलाइन पंजी करन कराना होता है फॉर्म 6 भारत में मतदाता पंजी करन कराने का फॉर्म है अगर आप फॉर्म में दी गई सभी बातों को पूरा करते हैं तो आपका नाम वोटर लिस्ट में जुड़ जाएगा वोटर लिस्ट किसी भी एक खास निर्वाचन छेत्र में वोटरों के नामों की एक सूची है अब समझते हैं कि ये वोटर आईडी कार्ट बनवाने के लिए क्या चरण होते हैं पहला चरण है फॉर्म 6 भरना मतदाता सेवा पोर्टल से फॉर्म 6 डाउनलोड करें जो हिंदी अंग्रेजी में उपलप्त है फॉर्म को ऑनलाइन या ओफलाइन भरें आप चाहें तो निर्वाचक रजिस्ट्री करण अधिकारी सहायक निर्वाचक रजिस्ट्री करण अधिकारी और बूत इस्तर अधिकारियों के कार्यालों से भी आप फॉर्म 6 ले सकते हैं अगर आप दिव्यांग हैं, तो उपर बताये गए कार्यालों में आपको खास मदद मिलेगी दूसरा चरण है जरूरी डॉक्यमेंट्स शामिल करना भलेगी आप ओनलाइन यो ओफलाइन फॉर्म छे भर रहे हों अगर आपने ओफलाइन फॉर्म भरा है तो आप अपने डॉक्यमेंट्स और इस फॉर्म को अपने मददान केंदर के बूत इस्तर के अधिकारी को जाकर के जमा कर सकते हैं लेकिन अगर आपने फॉर्म ऑनलाइन भरा है तो आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है आप अपने verified documents और इस form 6 को post की माध्यम से भी इन कार्यालों में पहुँचा सकते हैं और चौथा चरण है voter ID card का इंतिजार करना form में दी गई जानकाई को जाचने के लिए एक बूत इस्तर का अधिकारी इस form में दिये गए पते पर जाएगा जब आपका voter ID card बन जाएगा तब ये बूत इस्तर का अधिकारी आपके पते पर इस ID card को भेज देगा या फिर आपसे निर्वाचन पंजी करण केंदर में आकर इस card को लेने को कहेगा और इसके बाद आपका नाम voter list से जड़ जाएगा एक voter ID बनाने की चार चड़नों की ये पूरी प्रक्रिया है हम उम्मीद करते हैं कि इसके बाद आप आसानी से अपना voter ID card बनवा पाएंगे इस वीडियो की जानकारी हमारे सहयोगी संगठन न्याया द्वारा उपलप्त कराई गई है आप इस तरह की और जानकाई और भारतिय कानून को समझने के लिए न्याया की वेबसाइट पर जा सकते हैं तो चुनाओ से जड़ी और बातों को जानने के लिए देखते रहेंगे खबर लहरिया खबर लहरिया आपकी खबर आपकी भासा